दोस्तों अगर आप भी दांत के दर्द से परेशान हैं, जैसे ही आप कुछ खाते पीते हो दांत का दर्द होने लग जाता है, दांतों में झंझनाहट सी होने लगती है और अचानक से तेज दर्द होने लगता है, तो अगर आपको भी दांत के दर्द की समस्या हो रही है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखेगा। इस एक गोली के बारे में जरूर जान लीजिए। ये एक गोली आपके दांत के दर्द को बिल्कुल ठीक कर देगी। इमरजेंसी में ये गोली अपने पास जरूर रखनी है ताकि जैसे ही दांत का दर्द स्टार्ट हो आप इस गोली को ले लो और दांत का दर्द दस से पंद्रह मिनट में ही कम होने लग जाता है। इस गोली के बारे में हम पूरी डिटेल से बात करेंगे, किस नाम से मिलती है, इसके उपयोग क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, डोज क्या है, सारा कुछ इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे। तो दोस्तों ये इमरजेंसी में अपने पास जरूर रखिएगा। सबसे पहले जानिए दोस्तों, जब भी दांत का दर्द होता है तो क्या क्या आपको लक्षण दिखाई देते हैं। जैसे कि अचानक से तेज दर्द होने लगता है, कुछ भी आप खाते पीते हो तो एकदम से आपको दर्द होने लगता है। साथ ही साथ अगर आप कोई ठंडी चीज या गर्म चीज खाते हो, ठंडा गर्म एक साथ खाते हो तो दांतों में झंझनाहट सी होने लगती है, दांतों के आसपास सूजन आने लगती है और मसूड़ों से कभी कभी खून भी आने लगता है। इसके अलावा दांत के आसपास चोट या घाव जैसे निशान भी आपको देखने को मिल सकते हैं। दांत के आसपास सूजन भी आ जाती है कभी कभी और लालिमा या रेडनेस भी होने लगती है। तो अगर ये लक्षण आपको देखने को मिल रही है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखेगा। अब बात करेंगे दोस्तों उस गोली के बारे में जो दर्द को कम करने के लिए दी जाती है। जैसे कि उस गोली का नाम है ketorol D T tablet. Ketorol D T इस टैबलेट का ब्रांड नेम है, इसी नाम से मेडिकल स्टोर पर आपको ये मिल जाती है। और इसमें डी टी का मतलब होता है कि आप ये गोली जो है पानी में घोल कर ले सकते हो। इस टैबलेट के अंदर कंपोजिशन में कीटोरोलेक ट्रोमिथामाइन आता है जो कि दस मिलीग्राम में है और ये डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी कंपनी की टैबलेट है। अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में, तो ये एक सौ साठ रुपए की आपको पंद्रह गोलियां मिल जाती हैं। अब जानेंगे दोस्तों ये जो टैबलेट है ये क्या काम करती है आपके शरीर में। तो ये एक प्रकार की दर्द निवारक टैबलेट है या पेन रिलीफ टैबलेट है जो कि दर्द को कम करती है, क्योंकि ये non steroidal anti inflammatory class की दवाई है। ये टैबलेट आपके दांत के दर्द को कम करेगी और शॉर्ट टर्म पेन को कम करती है, यानी जब भी आपको कम समय के लिए अचानक से तेज दर्द होता है तो उस दर्द को कम करेगी, इन्फ्लेमेशन को कम करेगी और कभी-कभी फीवर को भी ये कम करने में इस्तेमाल की जाती है। ये टैबलेट दोस्तों आपको अपने पास जरूर रखनी है, इमरजेंसी में बहुत ही काम आती है टैबलेट। जब भी आपको अचानक से तेज दर्द होने लगता है, सहन नहीं होता है दर्द, तो आप इस गोली को ले सकते हो और दस से पंद्रह मिनट में ही आपको दर्द से आराम मिलने लग जाता है। अब बात करेंगे इस टैबलेट की डोज के बारे में, किस प्रकार से ये टैबलेट दी जाती है पेशेंट को। तो ये एक टैबलेट पानी में घोलकर पेशेंट को दी जाती है। पानी में घोलकर लेने से जल्दी अपना असर दिखाती है, यानी पानी में घोलकर आप इसको ले सकते हो। ये टैबलेट दोस्तों दिन में तीन से चार बार भी दी जा सकती है, डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन क्या है, किस प्रकार का दर्द उसको हो रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग पेशेंट को दिन में तीन से चार बार दी जाती है। और ये टैबलेट आपको तभी लेनी है जब आपको जरूरत हो, डेली इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, यानी जब आपको तेज दर्द हो रहा है तब आप इसको ले सकते हो। एक डोज में आपको आराम मिल रहा है तो दूसरी टैबलेट आपको लेने की जरूरत नहीं है। फिर भी अगर आपको बार बार पेन हो रहा है तो आप एक दिन या दो दिन इस टैबलेट को ले सकते हो। फिर भी अगर आपको आराम नहीं मिलता है तो फिर आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है ताकि फर्दर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। ज्यादा अच्छा रहेगा आप अपने डॉक्टर की सलाह के अकॉर्डिंग इस टैबलेट का इस्तेमाल करें। बात करेंगे दोस्तों इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट के बारे में जो आपको देखने को मिल सकते हैं। और जाहिर सी बात है दोस्तों, जितनी अच्छी टैबलेट है कहीं ना कहीं साइड इफेक्ट भी आपको देखने को मिलते हैं। और जो भी साइड इफेक्ट होंगे दोस्तों वो टेम्परेरी साइड इफेक्ट है, ज्यादा दिन तक आपको देखने को नहीं मिलेंगे। जैसे कि इसकी वजह से वॉमिटिंग हो सकती है, स्टमक पेन होना, नोजिया, इनडाइजेशन, डायरिया होना, हार्ट बर्न या भूख आपको कम लगने लग सकती है। जो भी साइड इफेक्ट है दोस्तों टेम्परेरी साइड इफेक्ट है, ज्यादा दिन तक आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से आज इस वीडियो में हमने जाना ketorol D T tablet के बारे में जो कि आपके दांत के दर्द को कम करने के लिए दी जाती है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Vikas medical lecture YouTube channel.